नमस्कार दोस्तो मेडिसीन वाल्ड चलार में आप से भी दुस्तो का दिल से स्वागते। मैं दिपक कमार आज लेक्या हूँ अलबैंडर जोल और आल सस्पेशन के बारे में। दोस्तो एक सस्पेशन बच्चे में कौन-कौन बीमारी में इसे यूच के जाते हैं इसके बारे में पूरे जानकारी दूँगा विड़े कंद तक जरूर देखे तक कि आपको सेजनकारी मिल सेके दोस्तो परकति इसका कंपनी के बारे में इसको पड़क्शन करती है बच्चे में कंद बच्चे में कीड़े की समस्या हो तो इस्ठी में इसिजज़ यूच कर सकते है बात कते हैं दोस्तों बच्चे की पेट में जब कीड़ों होते उसके कूट जो सिम्टम्स की बारे में जैसे की बच्चे दुगले पतले देखने लगती है पहले खाना पीना काम हो जाता है बच्चे में इसका लाबा बच्चे में जो डार्या की समस्या देखने को मिल सकती है वामेटिंग जैसे आपको देखने को मिल सकती है दोस्तो इसका लाबा बच्चे के गुद्दे में खुजली की समस्या और गुद्दे से जो आपका कीड़े निकल भी सकती है दोस्तो दोस्तो एक फिकूच इसका सेम्टम्स की बार में इंफरमसन अगर बात करें बच्चे में जो पेट के जो कीड़े की समस्या क्यूं होती है दोस्तो छोटे बच्चे बे जो दिन बर जो मिट्टी वेगरा में खेलते रहते हैं जिसके कारण से वो इंफेक्शन बढ़ने की समस्या होती है यान कि जब बच्चे हाथ में मूल डालते है जिसके कारण से वो पेट में च infection देखने को मिल सकती है दोस्तों जो अलमेंड़ शिरफ आप बच्चे को तीन महीने के बात एक यूज कर सकते हैं यानिकि अगर आप एक डौच आभी यानिकि आज दे दिया इसके बाद तीन महीने के छोड़ के और एक डौच दे सकते हैं दोस्तों इसका साइब डिस्ट की बात करें जैसे की उल्टी जी मिचलाना की समस्य आपको देखने को मिल सकती है दस्त की समस्या की समस्य आपको देखने को मिल सकते हैं दोस्तों अगर आपका बच्चा के तीन साल हो गया है तो इस आप यूज कर सकते हैं इसे यूज कर सकते हैं इसे यूज करने से पहले बाद आप ए जो अलमेडा जोल शिरप को अपने बच्चे को दे सकते हैं दोस्तो दोस्तो यह थी कूछ अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को जुरू सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरा बैल अक्रम को प्रेस करें तब तक लिए जैहिन जै भारत बंद मातरम